हेलो, आपका स्वागत है फिर से हमारी एक नई वीडियो में। हम आज की वीडियो में टमाटर की फसलों में शुरू से आखिरी तक लगने वाली खाद शेड्यूल के बारे में जानेंगे, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिए। दोस्तों, टमाटर की खेती में छोटी-छोटी बातों को ध्यान में रखना पड़ता है। तो सबसे पहले आप मिट्टी की जांच कराइए और उसके अनुसार ही फर्टिगेशन कराइए। इस वीडियो में हम केवल अपना अनुभव share कर रहे हैं। आप किस प्रकार टमाटर की खेती और फर्टिगेशन करते हैं, आप हमें comment करके ज़रूर बताएं। मिट्टी की जांच कराने से आपको पता चल जाए कि कौन सी खाद की कमी है और हम कौन-कौन सी खाद डाल सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मिट्टी। टमाटर की फसल सभी प्रकार की मिट्टी पर सफलतापूर्वक हो जाती है। जैसे हम लोग के area में नामधारी नौ सौ पैंसठ, चार सौ चालीस, अभिलाष, प्रणव, अर्का, पंद्रह सौ एक, सिजेंटा कंपनी का साहो का फसल लगाते हैं। इसके बाद आप खेत को तैयार करें। खेते, खेतों को समतल करके आप बेड तैयार कर लीजिए। हम यहाँ पर बिना मल्चिंग पेपर के टमाटर की खेती कर रहे हैं। आप इसमें मल्चिंग के साथ भी कर सकते हैं और ड्रिप इरिगेशन भी कर सकते हैं। जब हम बेड तैयार कर रहे होते हैं तो उस समय हमको डीएपी 50 किलो, एसएसपी 45 किलो, एमओपी 30 किलो और आप उसमें गोबर खाद भी दे सकते हैं। पौध रोपाई करने से पहले आप ज़मीन में नमी बना लीजिए। आज लगा रहे हैं और रात में बारिश हुई है तो कोई दिक्कत नहीं है, और अगर बारिश नहीं हुई है, आपका ज़मीन सूखा है, तो आप एक दो घंटे ड्रिप चला लीजिए। पौध रोपाई करने से पहले आप पौधे की जड़ों को फंगिसाइड से ट्रीट कर लेवे। इंफॉर्मेशन आपको प्रति एकड़ की दर से बताई जा रही है। जैसे ही आपकी फसल 10 से 12 दिन की हो जाती है तो आप फर्टिगेशन चालू कर देते हैं। पौध रोपाई से फूल आने तक की स्टेज में आपको कौन-कौन सी खाद चलानी है। आपकी फसल जब 10 से 12 दिन की हो जाती है तो आप उसमें सबसे पहले 50 किलो डीएपी, 50 किलो यूरिया, 25 किलो पोटास और 1 किलो उन्नीस उन्नीस और 1 किलो जिंक डाल सकते हैं। यह सभी आपको दानेदार की फॉर्म पे मिलेगा। और आप फंगल इन्फेक्शन होने से पहले आप उसमें पाउडर का छिड़काव भी समय-समय पर करें। जब हमारी फसल फूल की अवस्था में आ जाती है तो हम कौन सी खाद डालें, तो आप उस टाइम सत्रह चवालीस जीरो एक किलो, जीरो बावन चौंतीस एक किलो, यूरिया एक किलो, तीनों को मिक्स करके एक एक दिन के अंतराल पर फल आने की स्टेज तक दीजिए। यह खाद फूल आने के बाद ही देवे। जैसे आज हमने इस खाद को दे दी है तो कल के बाद परसों फिर से हम इस खाद को देंगे, एक एक दिन की अंतराल में देवे। अब जब हमारी फसल फलों की स्टेज में हो तो हम जीरो जीरो पचास, तेरह चालीस तेरह, जीरो बावन चौंतीस, सत्रह चौवालीस जीरो, बारह इकसठ जीरो एन पी के का खाद चलानी चाहिए। जब हमारी पौधा ग्रोथ होगा, मतलब हाइट होगा, तो हमारी फसल छोटी अवस्था से बड़ी अवस्था होगी, तो भोजन की आवश्यकता भी ज़्यादा होगी। अभी हम खाद एक के जी दे रहे थे, अब हम क्वांटिटी बढ़ाएंगे, अब दो के जी देंगे। ह्यूमिक एसिड 500 सौ एम एल, कैल्शियम नाइट्रेट पाँच किलो, सल्फ्यूरिक अम्ल, जिंक सल्फेट आवश्यकता अनुसार देवे और यह सब खाद बदल बदल कर देनी चाहिए। जब आपका पौध लगने के पश्चात नब्बे दिन बाद आप उसमें एक बोरी डीएपी, एक बोरी एसएसपी, पच्चीस किलो यूरिया और एमओपी पाँच किलो, इसके साथ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मिक्स करके आप डाल सकते हैं। उसके बाद 180 दिन बाद, पौध लगने के 180 दिन बाद फिर से आप इन खादों को दोहराइए। फिर हमारा फसल में प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगा। हमारी फसलों को कितनी खाद की ज़रूरत है उसके अकॉर्डिंग ही आप खाद डालें। कौन सी खाद देवे, कौन सी न देवे, इसका ध्यान आपको देनी चाहिए। यदि यह वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को like ज़रूर करें। धन्यवाद।